Hello friends, garden specialist Hindi channel पर आपका स्वागत है। आज हम बहुत ही अलग टॉपिक पर बात करने वाले हैं। देखिए कितने सुंदर होममेड लूफाज हैं, जिसको हम अपने घर पर उगाई हुई तोरी से बना सकते हैं, जिसको तुरई कहते हैं, रिजगोड कहते हैं, उससे हम बड़े आसानी से बना सकते हैं। जैसे रिजगोड काफ़ी हम पकने देते हैं पौधे पर तो उसमें सीड्स डेवलप हो जाते हैं और वह पक जाती है और जब वह ब्राउन कलर की हो जाए और उसका रंग हरे से ब्राउन हो जाए तो हम इसको ऐसी हालत में तोड़ लें जब हमें पता चल जाए कि ये है बिल्कुल पक चुकी है और इसके बीज तैयार है अगले सीज़न के लिए। देखिए ऐसे इसका इसका छिलका उतार लीजिए आप, बहुत आसानी से इसका छिलका उतर जाता है और बड़े आराम से हम इसका छिलका उतार कर इससे कैसे हम अपने लिए Loofah बनाएंगे, जो कि बहुत ही जैसे प्लास्टिक के बाज़ार में Loofah आते हैं वो इतने अच्छे नहीं होते जैसे कि ये ऑर्गेनिक loofah है और यह बहुत अच्छा भी रहेगा और इसमें बहुत बहुत अच्छी तरह से ये काम करता है। और पुरानी औरतें जो होती थी वो इसी का Loofah बनाती थी जब लूफाज नहीं होते थे पहले प्लास्टिक वगैरह और ये जो फाइबर में लूफाज बनते हैं नायलॉन में और काफ़ी चीज़ों से जैसे आजकल लूफाज बन रहे हैं। तो देखिए ऐसे इसमें से आप बीज निकाल लीजिए, सीड इसको इसमें से बड़े आसानी से पके हुए सीड सारे निकल जाएंगे और उनको निकाल कर आप रख लीजिए। इतने सारे सीड्स हो जाते हैं कि आप अपने दोस्तों में भी बांट सकते हैं और इतनी बड़ी जगह में आप कितनी मर्जी मर्जी तुरई उगा सकते हैं। बिल्कुल पके हुए सीड्स होते हैं, जब पक जाती है तुरई तभी उसको तोड़ना चाहिए, उससे बहुत अच्छा Loofah तैयार होता है। अब इसको अगर आप बिल्कुल वाइट Loofah बनाना चाहें तो आप इसको ब्लीच के पानी में डुबोकर, जैसे फैब्रिक ब्लीच होता है कपड़ों को साफ़ करने के लिए, वाइट करने के लिए, तो आप वाइट कलर का भी बना सकते हैं। नहीं तो अगर ब्लीच नहीं करना है, आपको यही कलर पसंद है, तो ये हल्का सा ब्राउन ब्राउनिश क्रीमिश सा कलर होता है, ऑफ वाइट सा, तो आप ऐसे भी रहने दे सकते हैं। देखिए कितने सारे बीज तैयार होते हैं, फ्रेंड्स को दीजिए और चाहिए चाहे खुद उगाइए। कितने सारे आप अगले साल तुरई, कितनी इतनी तुरई उग जाएगी कि आप कितना मर्ज़ी बांटिए और खाइए।
अब इसको वॉश कर लीजिए। इसमें थोड़ा सा लेस होता है जिसको हमने निकालना है, तो आप पानी में साबुन डालकर, हल्का सा सोप डालकर और या डिटर्जेंट डालकर इसको अच्छे से वॉश कर लीजिए। और उसके बाद इसके सीड्स, मैंने जल्दी जल्दी वीडियो बनाई तो कुछ सीड्स इसमें ही रह गए हैं, तो वो भी निकाल लीजिएगा, बड़े आसानी से निकल जाते हैं ये सीड्स। और इसमें एक थ्रेड लगा दीजिए, एक धागा बांध दीजिए, जिससे आप इसको कहीं भी टांग सकते हैं, लटका सकते हैं, और नहीं तो ऐसे ही रहने दीजिए जैसे आपका दिल करे। ये बहुत आसान होता है, इसको आप अपने वॉशरूम में कैसे भी लटका सकते हैं, इसीलिए इसमें थ्रेड बांधा जाता है। और ये बहुत ही सुंदर ऑर्गेनिक loofah आपके लिए तैयार हो गया है। और पहले ज़माने में लोग यही Loofah यूज़ करते थे और फिर से वही ट्रेंड आ रहा है, क्योंकि यह Loofah काफ़ी ड्यूरेबल भी होता है और साफ़ रहने वाला Loofah होता है और ऑर्गेनिक भी होता है। तो बहुत ही अच्छा तरीका है तुरई से Loofah बनाने का। और यह पुरानी औरतों को, पुरानी जो हमारी दादी वगैरह होती हैं उनको सब पता होता है इसके बारे में। तो आप ऐसे Loofah बनाइए और यूज़ कीजिए।